गुड मॉर्निंग दोस्तों, Razia 's Channel में आप सभी का स्वागत है। मैं आपकी दोस्त रजिया। दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं, यानी कि आज का हमारा टॉपिक है बालों को रूखा होने से कैसे बचाएँ। कुछ लोगों का सवाल होता है कि पहले मेरे बाल जो थे वो अच्छे सिल्की नरम मुलायम थे, बट अभी मेरे बाल ड्राई हो गए हैं, रूखे बेजान हो गए हैं, मेरे बाल टूटते बहुत ज़्यादा हैं। तो इसके उपाय, अगर इन सवालों में से कोई एक सवाल आपके हैं तो ये वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें, आपको बेस्ट रिजल्ट मिल जाएगा। और सबसे पहली बात, हम जब अपने बालों के लिए सबसे अहम चीज़ अगर तलाश करते हैं तो वो है शैम्पू। और हम बाज़ार जाते हैं शैम्पू लाने के लिए। जब बाज़ार गए तो बाज़ारों में कई तरह के शैम्पू होते हैं, डिटर्जेंट जैसी चीज़ों से मिलकर बनी हुई होती है। और आप अगर अपने शैम्पू का चुनाव करिएगा तो आप अपने हेयर टाइप्स को जानकर कि आपके बाल क्या हैं उसके मुताबिक आप शैम्पू चूज़ कीजिए। आपके शैम्पू में सल्फेट फ्री होना चाहिए। आपके शैम्पू पर यह लिखा होना चाहिए कि ये शैम्पू सल्फेट फ्री है, और साथ ही साथ उसमें ये भी होना चाहिए डायमेथिकोन, डायमेथिकोन के घटक भी मौजूद होना चाहिए। अगर ये आपके शैम्पू में मौजूद होगा तो ये आपकी बालों को चमक बढ़ाएगा और मैनेजेबिलिटी को भी बढ़ा देता है। आपके बाल नरम, मुलायम, चिकने और बाउंसी लगने लगते हैं। अगर आपको ये चाहिए तो आपको अपने शैम्पू का चुनाव इस तरीके से करना होगा। दूसरा, आपके बाल ड्राई हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई है, तो शैम्पू करने के बाद आप अपने बालों को मॉइस्चराइज़र करेंगे। मॉइस्चराइज़र करने के लिए आपको डीप कंडीशनर का यूज़ करना होगा। डीप कंडीशनर का जब भी आप यूज करें तो उसमें भी ये चीज़ आपको देखना होगा कि वो सल्फेट फ्री हो, लिखा होना चाहिए उस पर, और साथ ही साथ उसमें डायमेथिकॉन के घटक मौजूद होना चाहिए। अगर आपके शैम्पू और कंडीशनर में ये दोनों चीज़ें हैं तो आपके बाल डीप क्लींजर हो जाते हैं, सॉरी डीप मॉइस्चराइज हो जाएँगे। और जब आप अपने कंडीशनर की बात करें तो इसे हफ्ते में दो बार ही यूज़ करें अगर बहुत ज़्यादा बाल आपके ड्राई है तो शैम्पू करने के बाद। और जब आपने शैम्पू कर लिया तो आप अपने बालों को शैम्पू करने के बाद से इसे कैसे सुखाएँगे?
इसे रगड़ करके नहीं सुखाइए, बल्कि इसे तौलिए की हेल्प से आपको अपने बालों को सुखाना होगा। जिस तरह से इस इमेज में दिखाया जा रहा है, आपको भी इसी तरह से अपने बालों में शैम्पू करने के बाद तौलिया का यूज़ करना है ताकि आपके बाल टूटे ना, क्योंकि डैमेज और जो ड्राई बाल होते हैं वो कमज़ोर होती हैं, उसकी जड़ें कमज़ोर होती हैं, इसीलिए आपको इस तरीके से बालों को सुखाना है। उसके बाद आपको कंघी करना है। जब आप गीले बालों में कंघी करते हैं, बाल ड्राई और डैमेज होने की वजह से उनकी जड़ें कमज़ोर होती हैं तो टूट जाती हैं। इसीलिए आपको अपने कंघी भी जो करेंगे वो बड़ी दांतों वाले कंघी का यूज़ करेंगे। कितने लोग हेयर ब्रश का यूज़ करते हैं, तो हेयर ब्रश में भी आप इसी बात का ध्यान रखेंगे, आपका जो हेयर ब्रश हो वो बड़ी दांतों वाला हो। बड़ी दांतों वाला जब आप यूज़ करेंगे तो आपके बाल अच्छे से सुलझ जाएँगे, टूटेंगे नहीं, क्योंकि उतना प्रेशर बालों पर नहीं पड़ेगा। इसी वजह से आपको ये ख़ास तौर से ध्यान रखना है, नहाने के बाद बड़ी दांतों वाली कंघी का ही यूज़ करना है। हेयर ड्रायर, कितने लोग अपने बालों को सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ ही खास बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप हेयर ड्रायर का यूज़ करते हैं तो हफ्ते में सिर्फ एक दिन यूज़ करें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने पर, वरना इसे ना करें। हेयर ड्रायर का यूज़ करने से पहले आपको अपने बालों पर यूज़ करना होगा हीट स्प्रे का यूज़ करना होगा। हीट प्रोटेक्टिव स्प्रे लगा लीजिए आप अपने बालों पर, स्प्रे कर लीजिए। अगर आपके पास heat spray sorry heat protective spray नहीं है तब उस हालत में आप क्या करिएगा, अगर तो उस हालत में आपको करना है एक अच्छे से हेयर सीरम का यूज़। अगर आप हेयर सीरम का यूज़ करते हैं तो आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि आपका जो हेयर सीरम है वो ड्राई बालों के लिए है या नहीं। आपका जो हेयर है आपके हेयर टाइप के मुताबिक वो सीरम होगा तो ही यूज़ करिए, और उसके बाद तब आप हेयर ड्रायर का यूज़ करिए। जब आप हेयर ड्रायर कर चुके, हेयर ड्रायर की हेल्प से अपने बालों को सुखा चुके हों तो उसके बाद आपको जेल, हेयर जेल का यूज़ करना है, क्योंकि हेयर ड्रायर के बाद बाल और भी ज़्यादा शुष्क हो जाती हैं, उसकी जड़ें थोड़ी और भी कमज़ोर हो जाती हैं। इसीलिए आपको जेल का यूज़ करना होगा, हेयर जेल। और हेयर जेल को आपको बालों में उसकी लेंथ पर लगाना है और ये ध्यान रखना है कि हल्के हल्के हाथों से ही उसे मसाज की तरह लगाना है। आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करना चाहिए। अगर आप पूछते हैं मुझसे कि तुम्हारी नज़रों में कौन सा जेल अच्छा होगा तो मैं एलोवेरा जेल कहती हूँ। या तो आप हेयर एलोवेरा जेल जो बाज़ार में मिलते हैं उसका यूज़ कर लीजिए, या फिर अपने घरों में जो एलोवेरा जेल होता है उसका यूज़ करिए। दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हो हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर आप अपने बाल धोते समय वीकली दो से तीन बार इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आपके बाल लंबे, मुलायम, सॉरी, चमकदार और मजबूत बाल आपको मिलते हैं। हमें लाइक करिए, हमें शेयर कीजिए और बेल आइकन बटन दबाकर हमें सब्सक्राइब करिए। Thank.